जय श्री कृष्ण। स्वागत है आपका सारथी TRISHLA के साथ। कैसे हैं आप लोग, ज़रूर बताइएगा। शनि हमारे जीवन में एक बहुत ही अहम रोल अदा करते हैं। घर का, परिवार का, एक दूसरे के साथ संबंध का, एक दूसरे के साथ रिश्ता कैसे रहेगा, इन सब का जो कॉम्बिनेशन है ना, वो शनि तय करते हैं। आपके कर्म, आप किससे किस तरीके से बात करते हो, आपका वे ऑफ टॉकिंग कैसा है, आपकी बॉडी लैंग्वेज कैसी है, आप किसी से बात करते करते उसको ताना मारते हो या उसे बहुत अप्रेज करते हो, आप किसी से जब बात करते हो तो आपकी बात में जेलेसी आती है या आप बहुत खुश हो रहे होते हो, ये सारी की सारी चीज़ें ना आपका शनि ग्रह ही अपने कंट्रोल में रखता है। कई लोगों को आपने देखा होगा जब वो बात करते हैं ना तो वो बहुत मीठा बनने की कोशिश करते हैं। लोग उनके सामने नहीं कहते लेकिन बाद में कहते हैं यार ये ज़बरदस्ती मीठा बन रहा था, इतना है नहीं, अंदर से ये कड़वा ही है। कई लोग ऊपर से दिखावे की कोशिश करते कि वो बहुत खुश हैं लेकिन अंदर से वो खुश नहीं होते। ये भी हम तभी कर सकते हैं जब हमारी कुंडली में बैठा हुआ शनि हमसे कहीं ना कहीं विपरीत काम कर रहा हो। हम जैसे हैं वैसे हम दिखा नहीं पाते, हम जो हैं वो व्यक्त नहीं कर पाते और हम जैसे हैं लोग हमको वैसा एक्सेप्ट नहीं कर पाते। खुद के अंदर चेंजेस लाना, खुद में बदलाव करना और फिर बदलाव के साथ दुनिया के सामने खुद को पेश करना, ये भी कहीं ना कहीं शनि की कर्म सूची में आता है। आपके हाथों पर बहुत सारी कटी-पिटी लाइंस हैं, बहुत सारी ऐसी लाइंस हैं जो आपके छोटी हैं बट एक दूसरे को काट रही हैं। तो आप किसी को भी जब अपना हाथ दिखाओगे और कहोगे कि बताइए मेरे हाथ में क्या लिखा है, तो वो सबसे पहले देखकर बोलेगा इतनी कटी लाइन है, इसका मतलब तुम्हारे जीवन में संघर्ष बहुत है। संघर्ष का संबंध किससे है? शनि से। आप कर्म कैसा करेंगे, आपका कर्म उसको फल कैसे देगा, आपके कर्म का फल आपको कब जाकर कौन सी आयु में प्राप्त होगा, ये सब शनि, शनि किस नक्षत्र का है, शनि की सवारी किस नक्षत्र में क्या आ रही है और गोचर के साथ उसका क्या संबंध बन रहा है, शनि कौन सी सवारी पे सवार होकर आपको गोचर के शनि के साथ मिलकर फल क्या प्रदान कर रहे हैं, ये सारी चीजें उस पर निर्भर करती हैं। आप काम बहुत अच्छा करेंगे या आप बहुत आलसी रहेंगे, आप कामों को पहले खत्म करके फिर आराम करना पसंद करेंगे या आप कामों को टाल कर आराम करना पसंद करेंगे।
आप अपने रिश्तों को लेकर बहुत ज़्यादा खुले विचारों के रहेंगे या आप अपने रिश्तों में छोटी-छोटी बातों पर कलह करेंगे। आपके रिश्तों में शक कितना रहेगा, आपके रिश्तों में विवाद कितना रहेगा, आपके घर के अंदर एक दूसरे के साथ आपकी कितनी बनेगी कितनी नहीं बनेगी, ये सारी चीज़ें आपकी कुंडली के बैठे हुए शनि व्यक्त कर देते हैं। शनि हमारे जीवन के अंदर बहुत सारी चीज़ों के निर्माता हैं, निर्माण करते हैं हमारी बहुत सारी चीज़ों का, हमारी आदतों का, हमारी दिनचर्या का, हमारे जीवन में घटने वाली बहुत सारी घटनाओं का। इसीलिए शायद शनि से डरना हर किसी के लिए ज़रूरी है, क्योंकि शनि कब कौन से कर्म का क्या फल दे देंगे कोई नहीं जानता। किसे रातों रात रंक से राजा और राजा से रंक बना देंगे ये भी किसी को नहीं पता। और मैं धनतेरस के साथ ही सोच रही थी कि मैं आपको ये वीडियो ज़रूर शेयर करूंगी, लेकिन दिवाली का समय था इसलिए दिवाली के वीडियोस बहुत ज़रूरी थे और उसके बाद मेरी तबीयत ख़राब हो गई तो मैं आपके सामने ये वीडियो नहीं ला पाई। शनि मार्गे हो गए हैं और शनि अब जनवरी के अंदर अपनी राशि परिवर्तन कर लेंगे। अगर अभी इस 3 महीने के अंदर हमने शनि के ये उपाय नहीं किए तो आने वाले 2 साल हमारे जीवन में कष्ट का बहुत बड़ा पहाड़ टूट सकता है। इसीलिए जनवरी में अभी बहुत टाइम है, नए साल के आने से पहले, शनि के राशि परिवर्तन करने से पहले उन्हें हम प्रसन्न कर देते हैं और ये छोटे-छोटे उपाय हम अपने जीवन को संवारने के लिए ज़रूर कर लेते हैं। लेकिन इससे पहले ये जान लेते हैं कि मैं कौन हूँ। मैं आपके एस्ट्रोलॉजर हूँ, वास्तुशास्त्री हूँ, चेहरा भी पढ़ती हूँ, आवाज़ भी पढ़ती हूँ और हाथों की लकीरें भी पढ़ लेती हूँ। चूँकि आपकी सारथी हूँ इसीलिए आपको जीवन का सार देने चली आती हूँ। शनि को प्रसन्न करने के लिए हम बहुत सारे प्रयत्न और उपाय करते हैं, लेकिन आपको शनि को प्रसन्न करने के लिए ये 3 मेन उपाय ज़रूर करने हैं। हमारे इर्द गिर्द हमारे ग्रह किन किन चीज़ों के साथ जुड़े होते हैं। सबसे पहले हमारा शरीर, उस शरीर के साथ जो, जो हमारे जीवन में रोजाना दैनिक क्रियाओं के लिए काम में आता है। इसी से हम हाथ से खाते हैं, इसी मुंह से हम चबाते हैं, इन्हीं आंखों से देखते हैं, इसी वाणी से बोलते हैं, इसी कान से सुनते हैं, इन्हीं पैरों पे चलते हैं। तो सबसे पहली चीज़ जिनका ग्रहों पर सबसे ज़्यादा प्रभाव आता है वो है आपका अपना शरीर। आपके शरीर के अंदर आधे से ज़्यादा चीज़ें आपके ग्रहों के कंट्रोल में होती हैं। इसीलिए हम सबसे पहले एक उपाय करेंगे अपने जीवन में से, अपने शरीर की अंदर से नेगेटिविटी को भगाने का। इसके लिए आप क्या करेंगे, प्रत्येक शनिवार आप कांसे की एक कटोरी के अंदर अपना चेहरा देखकर उसको छाया दान कहते हैं। कांसे की कटोरी के अंदर अपना चेहरा देखकर उसे आप जाकर पीपल के पेड़ में चढ़ा देंगे। शनिवार को सुबह सुबह आपको ये कार्य कर लेना है और उसके बाद आपको पीपल के पेड़ की सात परिक्रमा लगानी है। आखिरी परिक्रमा जब समाप्त होगी तो आप वहां पर खड़े होकर हाथ जोड़कर बोलेंगे, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। हे शनि, आप मेरे जीवन में अपनी अच्छी दृष्टि से सब शुभ करना। आपकी कृपा और आपके आशीर्वाद से आप मेरे देह के अंदर, मेरे शरीर के अंदर सकारात्मक ऊर्जा को प्रवेश कराना। हे सूर्यपुत्र शनि, मुझ पर कृपा बरसाना। आप चाहो तो आप ये सारे वर्डिंग्स लिख लो, एक पेपर पे लिख कर ले जाना और वहां जाकर बोल देना। घर आने तक आप किसी से बात नहीं करेंगे, मौन धारण करेंगे और सीधा घर पर आकर हाथ पैर धोकर आप एक घी का दीपक अपने मंदिर में प्रज्वलित करेंगे और वहां पर खड़े होकर 11 बार ओम नमः शिवाय का जाप करेंगे। ये एक ऐसा दुर्लभ प्रयोग है जिससे आप अपने शरीर में आने वाली नकारात्मक ऊर्जाओं को स्वतः ही आप बाहर भगा सकते हैं। और आप ये मान के चलिए कि अगर ऐसा हुआ तो आपका 45% शनि आपके कंट्रोल में आ जाएगा और आपके जीवन में शनि की कुदृष्टि का कोई भी विपरीत प्रभाव नहीं पड़ेगा। अब आते हैं हम दूसरी चीज जो हमारे जीवन में सबसे ज्यादा इफेक्ट करती है, वो होता है हमारे घर का वास्तु। हमारे घर के वास्तु के अंदर शनि किसी भी तरह से नकारात्मकता उत्पन्न ना करें, क्योंकि शनि की नकारात्मकता होगी, घर के अंदर नेगेटिव एनर्जी रहेगी ही रहेगी, घर के अंदर कलह होंगे ही होंगे। एक घर में रहकर पति पत्नी एक दूसरे के साथ कभी नहीं रह पाएंगे। एक साथ रहकर कभी भी घर के चार सदस्यों की एक जैसी सोच नहीं हो पाएगी। एक पूरब, एक पश्चिम, एक उत्तर, एक दक्षिण, ऐसे चलेंगे। तो ये आपके घर में वास्तु दोष ना हो, इसके लिए आपको क्या करना है, शनिवार के दिन आपको अपने घर के मुख्य द्वार पर दोनों तरफ दो-दो बूंद सरसों का तेल डाल देना और ये कार्य आपको सुबह-सुबह करना है। उसके बाद आपको संध्या के वक्त, यानी कि जब आपका दिन ढल जाएगा, तब आपको अपने घर के अंदर लोबान पर दो लौंग और एक बूंद सरसों का तेल डालकर पूरे घर में उसकी धूरी देनी है। ध्यान रखिए, ये आपको नियमित रूप से पांच शनिवार करना पड़ेगा, तब जाकर आपके घर से यह ग्रह कलेश समाप्त होगा। तीसरी चीज जिस पर आपके जीवन की बहुत सारी चीजें जुड़ी होती हैं, जैसे कि आपके दोस्त, आपके परिवार वाले, आपके अड़ोसी पड़ोसी, आपके साथ काम करने वाले, वो लोग जो आपके साथ हर पल आपके इर्द गिर्द घूमते रहते हैं, ऐसे लोगों से आपको बहुत जल्दी नकारात्मकता मिल सकती है और शनि ऐसे लोगों के थ्रू ही आपके जीवन के अंदर बहुत ज़्यादा कलह उत्पन्न करते हैं। शनि जब जब विपरीत होंगे, पड़ोसियों से आपका झगड़ा ज़रूर होगा, आपके पड़ोसी हमेशा आपको परेशान करने वाले होंगे। शनि जब जब खराब होंगे, आपके साथ काम करने वाले लोग आपको लेकर बहुत ज़्यादा नेगेटिव होंगे। बॉस के साथ आपकी खटपट होगी, आपके जूनियर्स आपको कुछ भी बोल जाएंगे, कोई आपकी इज्जत नहीं करेगा, किसी के साथ आपकी बनेगी नहीं और आपका व्यापार, आपका काम बहुत ज़्यादा पीड़ित हो जाएगा। हमेशा एक चीज़ याद रखिए, आपके इर्द गिर्द के लोग ही आपके दिमाग में हमेशा गंदगी डालते हैं या फिर आपको नेगेटिव चीज़ें सिखाते हैं। तो आपका इर्द गिर्द का माहौल अच्छा रहे, इसके लिए आपको क्या करना है, आने वाले वक्त में आपको शनि की पीड़ाएं ना सताए, इसके लिए आपको प्रत्येक शनिवार को संध्या के वक्त शनि देव के मंदिर में जाना है और सवा मीटर काला कपड़ा उसके ऊपर एक नींबू रखकर आपको चढ़ा कर आना है। छोटे से तीन सरल उपाय बताए हैं, अगर आप ये कर लेते हैं तो कुंभ राशि में आने पर शनि की नकारात्मक दृष्टि आपको कुछ भी नहीं कर पाएगी। शनिदेव आपसे प्रसन्न रहेंगे और आपके कर्म आपको बचाते रहेंगे। एक बात हमेशा ध्यान रखना, मेरे उपाय तब काम करेंगे जब आपकी सोच अच्छी होगी, आपके कर्म अच्छे होंगे, आपके भाव अच्छे होंगे। आप अगर गलत चीजें करके, आप किसी को तू तड़ाके से बोलकर, आप किसी का अपमान करके, आप किसी की बेइज्जती करके, अगर आप ये चाहो कि मेरे उपायों से आपका जीवन सुधर जाएगा, तो ऐसा नहीं हो सकता। कर्म ही प्रधान होता है, इसलिए कर्मों को सही करिए, उपाय अपने आप असर करेंगे। जरूर करिएगा ये छोटी-छोटी चीजें, इससे आपके जीवन में जो भी बदलाव आए मुझे जरूर बताइएगा। मैं फिर आऊंगी कुछ नया, कुछ अलग, कुछ अद्भुत लेकर। तब तक के लिए मुस्कुराते रहिएगा, रिश्तों में मजबूती बना के रखिएगा, अपने साथी के साथ में जुड़े रहिएगा, प्यार देते रहिएगा, प्यार लेते रहिएगा, ख्याल रखिएगा अपना और उनका जिनसे आप प्यार करते हैं। मैं आपसे फिर मिलने आऊंगी, तब तक के लिए राधे कृष्णा।
सारथी मां त्रिशला ज्योतिष के क्षेत्र में विश्वविख्यात नाम है। ज्योतिष शास्त्र में पीएचडी मां त्रिशला पिछले 22 वर्षों से ज्योतिष की सभी परंपरागत विधाओं के साथ-साथ अनेक दुर्लभ गुण विधाओं जैसे परछाई एवं नब्ज के अध्ययन से अपनी सटीक भविष्यवाणी और पूर्वानुमान के लिए विख्यात हैं। अपने उपायों द्वारा लाखों लोगों का जीवन संवार चुकी मां त्रिशला लगातार 2016 से ज्योतिष विभूषण अवार्ड प्राप्त कर रही हैं। साल 2018 में उन्हें उत्तराखंड के मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने ज्योतिष विभूषण अवार्ड से सम्मानित किया था और साल 2016 में उन्हें राजस्थान में बेस्ट एस्ट्रोलॉजर के अवार्ड से नवाजा जा चुका है।